गुड इवनिंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। उम्मीद करूंगा मार्केट की इस मूवमेंट का पूरा मजा ले रहे होंगे और इस मजे में जिस तरीके से जो सपोर्ट लेवल हमने आपके लिए क्रिएट किया है वो आपको कहीं से डरने नहीं दे रहा होगा, बल्कि पैसा कमाने का मौका मिल रहा होगा। साथ में नायका की एक बेहतरीन वीडियो आईपीओ के लेकर किस तरीके से वो मोनोपोली हैंडल करती है, कितना बम्पर लिस्टिंग गेन की कहानी है, सबको एक बहुत अच्छे तरीके से बनाने की कोशिश की है। उस इंडस्ट्री का क्या ओवरव्यू है, तो वो वीडियो जरूर देखिएगा, लाइव हो चुकी है। अब आप ये समझिए कि उसमें मेहनत इतनी लगी कि 7:30 की वीडियो 7:55 पर लाइव हुई है, तो आप समझ जाइए कि कितनी डिटेल में हमने उस पर मेहनत की है, छोटी-छोटी बारीकियां पकड़ने की कोशिश की है। तो जरूर वो वीडियो देखिएगा जिससे आईपीओ अप्लाई के समय बिल्कुल डर ना लगे और आपका विजन क्रिएट हो कि मार्केट क्या है, कैसे है, किस तरीके से है। तो मैं mukul agrawal आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। जो भी नए लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन हिट करें, जिससे जब भी वीडियो लाइव होती है, मैं लाइव आता हूं तो आपके सामने वो सारी डिटेल आ सके और आप उसका पूरा मजा ले सको। और साथ में अगर आप परेशान हो कि ये ब्रेकिंग न्यूज कहां मिलती है स्टॉक मार्केट की, तो एक बार Twitter और Telegram से जुड़ जाइए, लाखों लोग जुड़े हुए हैं। जी हां, लाखों लोग, आपको भी पूरा फायदा होगा। चलिए शुरू करते हैं। आज क्या है, Tata Motors, IRCTC, Asian Paint, Yes Bank, किस शेयर को मिली है buy rating, Bharti Airtel, Tata Power और कल के लिए बेहतरीन स्टॉक। साथ में बोनंजा है वीडियो के लास्ट में आप लोगों के लिए। जी हां, बोनंजा है वीडियो के लास्ट में आप लोगों के लिए। कैसे है बोनंजा? आप लोगों की बहुत सारी क्वेरी आ रही थी, उन सारी बहुत सारी क्वेरी के आधार पे कुछ एक स्टॉक जिसकी मैक्सिमम क्वेरी थी उनको हमने कवर करने की कोशिश की है वीडियो के लास्ट में। चलिए तो टाटा मोटर से शुरू करते हैं और आपको जैसा कि पता है आ, कि पहले जानते हैं फिर चार्ट भी देखेंगे। tata motors अगले चार साल में दो अरब डॉलर तक यानी 15,000 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेगी, दस नई इलेक्ट्रिक व्हीकल लाने वाली है। अब जो पैसेंजर व्हीकल के यूनिट के हेड हैं, सॉरी प्रेसिडेंट हैं शैलेश चंद्रा जी, उन्होंने बताया है नई इलेक्ट्रिक कारियों में कुछ कारें होंगी और कुछ एसयूवी होगी। और कुछ साल से लॉस में चल रहे पैसेंजर व्हीकल बिजनेस की स्थिति अगले फाइनेंशियल ईयर तक प्रॉफिट में आने की है और फ्री कैश फ्लो जनरेट होने का पूरा पूरा अनुमान लगाया जा रहा है। कंपनी ने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए स्ट्रॉन्ग लॉन्चिंग प्लान किया है जिससे अगले चार से पांच साल में 20% सेल हासिल किया जा सके। कंपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल में दो अरब डॉलर के निवेश से जो दस गाड़ियां बनाएगी वहां पर सिर्फ वहीं पर नहीं रुकेगी, प्रोडक्शन कैपेसिटी भी बढ़ाने वाली है, चार्जिंग नेटवर्क में भी इजाफा करने वाली है और आपको पता ही है टीपीजी ने हाल में 9.1 अरब डॉलर के वैल्यूएशन पे इनके इलेक्ट्रिक व्हीकल डिवीजन में 1 अरब डॉलर का इन्वेस्ट किया है। कहानी यही नहीं रुक रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट डी ग्रीन टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देने के लिए और चार्जिंग नेटवर्क बढ़ाने के लिए बहुत सारे बेनिफिट दे रही है, जिसका पूरा पूरा फायदा सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिक व्हीकल को जाने वाला है। कंपनी अपने मौजूदा पेट्रोल और डीजल प्रोडक्ट को भी इलेक्ट्रिक बनाने पर विचार कर रही है, यानी जो इनके पसंदीदा प्रोडक्ट हैं जिनकी सेल ज्यादा है उसको कहां पे लेके आएंगे, उनको भी इलेक्ट्रिक पर, यानी अगेन वहां पर प्रोडक्ट को पसंद किया जा सकता है। अब सबसे प्यारी चीज क्या है, सेमीकंडक्टर की कमी के बावजूद कंपनी पिछले कुछ महीनों से हर महीने लगभग 30,000 गाड़ियां ब्रेक कर रही है। अब जो इन्होंने पंच लॉन्च किया है नया गाड़ी, वहां पर ये 30,000 से बढ़कर 40,000 होने की उम्मीद है। तो ये वो चीजें हैं जिसके आधार पर ये लोग काफी अच्छा फील कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, नेक्स्ट बिग तेजी टाटा मोटर में 540, 560 के ऊपर ही सोचना है, उसके पहले बिल्कुल नहीं सोचना है। जैसे क्या होता है, दो तक दो तीन चीजें होती है ट्रेडिंग में, एक तो जो पहले से पकड़ के बैठे हैं, एक जो लेटेस्ट लेना चाहते हैं यानी अभी मार्केट जहां पे खड़ा है, तो उन चीजों में काफी फर्क है, काफी फर्क है, इस बात का पूरा पूरा ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं irctc मौका या धोखा। एफएनओ बैन से बाहर आई है, शॉर्ट सेलर पूरा का पूरा प्रॉफिट बुकिंग कह लीजिए, शॉर्ट सेलर अपनी पोजीशन को करके, यहां पर मैं चार्ट लगा देता हूं, ज्यादा बेहतर आपको समझ में आएगी कहानी। पूरा का पूरा पटक रखे हैं। अब इस पटकने में ये 4000 और 3600 ये जो एरिया है 4000, मैं चार्ट नहीं दिखाया, सॉरी, माफी चाहूंगा, पहले चार्ट शेयर कर दूं। ये देखिए, ये जो 4000 है, 4000, मैं ये 4000 को भी एक बार हटा देता हूं। हाँ, मोटा मोटा जो 4000 और 3600 का एरिया है, ये पूरा सपोर्ट जोन का एरिया है, डिमांड जोन का एरिया। तो वी हैव टू फोकस, क्या मार्केट यहां पर सस्टेन कर पाता है, नहीं सस्टेन करता है, यहां पर फोकस रखना है इस अच्छी गिरावट के बाद। तो लेट्स सी किस तरीके से क्या होती है, और तभी कहीं से जल्दबाजी मत कीजिएगा। कल एक वीडियो मैंने बनाई थी संडे को, डाउ थ्योरी क्या है और उसके लास्ट फ़ेज़ के बारे में, वो जरूर देखिएगा, बिग आई ओपनर रहेगा। अब जो लोग फ्रेश आना चाहते हैं irctc में, याद रखिए, अगर आप एक इन्वेस्टर हैं सचमुच वाले, झूठ मूठ वाले नहीं, सचमुच वाले, और पांच साल का विजन है, तो एसआईपी मोड में आ जाइए। एसआईपी मोड यानी हर मंथ थोड़ा थोड़ा, जिससे कि एक फिक्स डेट में तो हर रेट पे एवरेज होता रहेगा और आपको परेशानी भी नहीं होगी। साथ में लेवल भी आपके साथ शेयर कर दिए। अब बात करते हैं एशियन पेंट की कहानी। क्या है एशियन पेंट? एशियन पेंट में फ्रॉड की कहानी की एक विसिल ब्लोअर का कहना है कि एशियन पेंट के प्रमोटर ने रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन किया है और इस ट्रांजैक्शन ने उन्हें कथित तौर से शेयर होल्डरों की कीमत पर फायदा दिलाया है। अब रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन उस ट्रांजैक्शन को कहते हैं जिसमें शामिल पार्टियों के बीच ट्रांजैक्शन के पहले से रिश्ता होता है, पहले से, और ये रिपोर्ट आने के बाद आपने शेयर में गिरावट देखी। विशिल ब्लोअर ने सेबी को यह भी बताया कि प्लाडिन पेंट्स एंड केमिकल नाम की कंपनी को खरीदने के लिए पैसे एशियन पेंट की तरफ से दिए गए थे, लेकिन इसके प्रमोटर अश्विन दानी और बेटे मालव अब अपनी व्यक्तिगत हैसियत से इस कंपनी को कंट्रोल करते हैं। अब सेबी ने और भी ज्यादा जानकारी विसिल ब्लोअर से मांगी है। वहीं पर एशियन पेंट ने सफाई दी है कि जो भी हुआ है सब सही है, कोई भी गलत नहीं हुआ है, सारे ट्रांजैक्शन नियम के मुताबिक हैं, सारे जो भी आरोप लगाए गए हैं वो व्यर्थ हैं, उसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। अब कहानी कैसे बढ़ेगी? अब जब सेबी ने विसिल ब्लोअर से और डिटेल मांगी है, वहां पर विसिल ब्लोअर कैसे और डिटेल देते हैं, अगर कुछ यूनिक नई डिटेल आती है तो वहां पर एशियन पेंट वाले कैसे जवाब देते हैं, ये वहां पर खींचतान चलेगी। और उस खींचतान के बीच जो एक इंटरेस्टिंग सा फैक्ट निकल के आया है वो ये है कि एशियन पेंट ने जो लो लगाया 2857 का, ये इसका सपोर्ट जोन था। 2850 पकड़ लीजिए, 2872 पकड़ लीजिए, तो ये सारे इसके सपोर्ट जोन हैं। तो हमें ये फोकस करना है कि अगर ये सपोर्ट जोन होल्ड करता है तो डेफिनेटली एशियन पेंट के लिए ऊपर से ऐसे भी प्रॉफिट बुकिंग कभी काफी अच्छी खासी हुई है, 3400 मतलब 3500 का मोटा मोटा हाई लगा के 2850 आया है, यानी साढ़े छह सौ पॉइंट की गिरावट हुई है, तो वहां पर आप दिमाग लगा सकते हैं। तो अगेन रिपीट करूंगा, आंख बंद करके ट्रेड मत कीजिएगा। कल की वीडियो में मैंने इस बात को बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया, मैं हर दिन अभी यही बोलूंगा, याद रखिएगा। कल रात की वीडियो जरूर देखिएगा। कोई भी चीज में आंख बंद करके नहीं, विद लेवल, वहां पर किस तरीके से मार्केट रिएक्ट कर रहा है, इन सब चीज को ध्यान रखना है, क्योंकि कुछ लोग सिर्फ लेवल सुनते हैं और भाग लेते हैं और फिर बाद में फंसने पर परेशान हो जाते हैं। अब बात करते हैं यस बैंक की। यस बैंक का चार्ट पहले लगा देता हूं, आपको अगेन समझने में आसानी रहेगी। And I hope Asian Paint का लेवल आपने नोट जरूर कर लिया होगा।
अब जैसा कि आप देख रहे हो, रिजल्ट आने के बाद भी कहीं से यस बैंक के चार्ट में कोई गर्माहट नहीं थी, जबकि net profit year on year basis पे 74% बढ़ा। रीजन प्रोविजनिंग की कम जरूरत पड़ी, एसेट क्वालिटी में सुधार हुआ। जो बैंक के सीईओ है उनका कहना है इस फाइनेंशियल ईयर के अंत तक बैंक के अपने सभी बेड लोन को एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को ट्रांसफर करने के बाद कोई भी एनपीए बचने वाला नहीं है। लेकिन, लेकिन जो ब्रोकिंग हाउस है, जो आप सुनते हैं कि कभी किसी ब्रोकिंग हाउस ने टारगेट इंक्रीज कर दिया, कभी किसी ब्रोकिंग हाउस ने टारगेट डिक्रीज कर दिया, वहां पर ब्रोकिंग हाउस इन सबसे कहीं से सेटिस्फाइड नहीं है। उनका कहना है एसेट क्वालिटी को लेकर अभी भी प्रॉब्लम है, रिस्क रिवार्ड रेशा भी ठीक नहीं है। साथ में उनका कहना है कि भैया इन सबको मजबूत होने में अभी थ्री टू फाइव इयर्स लगेगा, तो यानी अभी इनिशियल टाइम फ्रेम में कहीं से कोई गर्माहट नहीं है जिससे कुछ कहा जाए। यानी मैक्सिमम ब्रोकिंग फर्म इसको सेल का ही टारगेट दे रही है। क्या दे रही है? सेल का टारगेट दे रही है। तो बस याद रखिए एक ही चीज जो मैंने कही थी वोडा और यस बैंक दोनों के बारे में, भैया पेनी स्टॉक है, थिंक लाइक पेनी स्टॉक, उसके अलावा कुछ नहीं। अब एक शेयर ऐसा है जिसको बाइंग रेटिंग मिली है, कौन सा है शेयर? गेस कीजिए उसका नाम कमेंट बॉक्स में, और जिन्होंने लाइक का बटन नहीं दबाया है जल्दी से लाइक का बटन दबा दीजिए। देखिए आपका लाइक बटन हमारे लिए बहुत ही एनर्जी होता है, जो एक हमें हौसला देता है कि हम आपके लिए बेहतर लेके आए। आप जितना प्यार देते हो ना, हमारे दिल से उतना डबल ट्रिपल प्यार निकलने का कोशिश करता है। तो बस प्यार देते रहिए, उसमें कमी मत कीजिए, जिससे हम और भी बढ़ बढ़ के चीजें करते रहें। जी हाँ, आईसीआईसीआई बैंक जिसे बाइंग की रेटिंग मिल रही है लगातार। अब I don't know, एक पुरानी वीडियो हमने बनाई थी, तो मैं चाहूंगा वो पुरानी वीडियो जरूर देखिएगा, HDFC bank versus ICICI bank जो हमने बनाई थी। क्यों देखना है, उस वीडियो में मैंने बहुत क्लियर बोला था, स्मॉल टाइम फ्रेम यानी शॉर्ट टर्म, साल से दो साल अगर सोचते हैं तो आईसीआईसीआई बैंक के रिटर्न को कोई नहीं छू पाएगा, और पांच साल का रिटर्न सोचते हैं तो एचडीएफसी बैंक आगे रहेगा। और भगवान की दया से मेरी बात प्रूफ हो गई, आईसीआईसीआई बैंक का रिटर्न आपके सामने है। वो वीडियो जरूर देखिएगा, जितने भी नए लोग हमारे परिवार से जुड़े हैं उन्हें विश्वास आएगा, वो उसका पूरा पूरा फायदा ले पाएंगे। अभी आपको पता ही है रिजल्ट अच्छे आए, नेट प्रॉफिट 30% बढ़ गया, बैंक को प्रोविजनिंग कम करनी पड़ी, नेट इंटरेस्ट इनकम 25% बढ़ गया। इन सब के कारण मॉर्गन स्टैनले ने आईसीआईसीआई बैंक का लक्ष्य 1025 कर दिया। उनका कहना है चीजें बहुत अच्छी हैं और हमारा टॉप पिक है। गोल्डमैन सैक्स ने बाइंग रेटिंग दी, सीएलएसए ने बाइंग रेटिंग दी, क्रेडिट स्विस ने बाइंग रेटिंग दी, यानी चारों तरफ से बाइंग रेटिंग चल रही है।
ओवरऑल स्टॉक ब्रेकआउट पे चल रहा है, अपने लाइफ हाई पे चल रहा है। तो अब सीधी सी चीज है कि अगर मेरे से पूछोगे कि कल के लिए क्या कोई ट्रेडिंग लेवल है, तो मेरे लिए कल का कोई ट्रेडिंग लेवल नहीं है, क्योंकि मैं हमेशा एक चीज में विश्वास करता हूं, ट्रेड तभी करो जब सपोर्ट और रेसिस्टेंस जोन में हो। तो अभी उससे दूर है, मेरे जब जोन में आएगा तभी मैं ट्रेड करेगा। ये है ट्रेडिंग का एक सबसे बढ़िया तरीका, जहां पे लोगों को लगता है चीजें छुट गई, मुझे लगता है ऐसा कुछ नहीं हुआ, क्योंकि ऑलरेडी चीजें यहां से ब्रेकआउट में आपके हाथ में थी। अब आपने नहीं पकड़ा, वो आपकी प्रॉब्लम है, जहां पे इसने रियल ब्रेकआउट 735 के ऊपर दे दिया था। तो ये होता है ट्रेडिंग का नजरिया, ट्रेडिंग का तरीका, जो आई होप रात के साढ़े आठ बजे के शो में जो भी हम बेहतर बेहतर देने की कोशिश कर रहे हैं, आप उसको सीख पा रहे होंगे। वैसे आपके पास आईसीआईसीआई बैंक किस रेट से होल्डिंग है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, जिससे हमें भी पता चले कि जो मेहनत है वो सफल हो रही है। एक परसेंट फैमिली भी अगर चीजों को फॉलो कर ली, जिंदगी में सफलता हासिल हो जाएगी। मेरे को लगेगा कुछ सही काम हो गया। चलिए bharti एयरटेल की बात करते हैं। bharti एयरटेल का पहले चार्ट लगा देते हैं, जिससे आपको चीजें और भी बेहतर समझ में आए और अच्छा लगे। ये bharti एयरटेल का चार्ट है, कंप्लीट साइडवेज है, ब्रेकआउट इसका 750, 755 के ऊपर होना है। तो क्या है कि bharti एयरटेल ने एजीआर और स्पेक्ट्रम की बकाया पेमेंट पर 4 ईयर का मॉरेटोरियम चुन लिया है। इससे पहले किसने चुना था? वोडाफोन आइडिया ने। यानी वोडाफोन आइडिया के बाद ये दूसरी कंपनी बन गई है। अब इससे कंपनी को लगभग 40,000 करोड़ रुपए बचाने में मदद मिलेगी और इसका इस्तेमाल वो कहां करेंगे? नेटवर्क को बढ़ाने में। तो ओवरऑल ये एक गुड न्यूज की तरह है जो धीरे-धीरे उसको फायदा देगी और उसका फायदा मिलेगा। तो आई होप इस चीज का आप फायदा ले पाए। अब नेक्स्ट बात करते हैं टाटा पावर की। टाटा पावर ने एक माइलस्टोन अचीव किया है, वो है 1000 electric vehicle charging station across India. तो रियलिटी में सैल्यूट वाली बात है कि किस तरीके से टाटा पावर जो कह रहा है उसकी तरफ लगातार आगे बढ़ रहा है। और ये वो चीजें हैं जो हमारे अंदर वो भावना लाती हैं कि हम किसी स्टॉक में कैसे 5 साल 10 साल के लिए बने रहें। कहानी यही नहीं रुकती है, वो बहुत जल्दी 10,000 होम ईवी चार्जिंग पॉइंट के टारगेट को भी क्लोज करने पे हैं। जी हाँ, होम ईवी चार्जिंग पॉइंट 10,000, तो ये भी अगेन वन जबरदस्त कहानी है। अभी 180 सिटीज में है, highway, national highway, multiple state cover कर रहे हैं। अब इनका जो प्लान है 10,000 चार्जिंग स्टेशन को लाना है हाईवे, और तो सोच लीजिए, जब टारगेट के साथ चल रहे हैं, चीजों को बेहतर लेके चल रहे हैं, तो स्टॉक किस तरीके से धीरे-धीरे परफॉर्म करेंगे, स्टॉक किस तरीके से धीरे-धीरे चलेंगे, वो रिजल्ट आपके सामने है। वहाँ पर अब हम आपके साथ टाटा पावर का चार्ट शेयर कर देते हैं, जहाँ पे एक चीज और बताऊँगा जो आज मेरे सामने आई वो शेयर करूँगा। ये टाटा पावर का चार्ट आपके सामने है, मैंने ब्लू एरो लगाया है, जहाँ पे सैटरडे की वीडियो में टाटा पावर को हमने डिस्कस किया था और हमने आप लोगों को लेवल दिया था कि टाटा पावर अगर 216 तोड़ता है तो इंट्राडे के हिसाब से नीचे होगा और 216 के नीचे 208 लगाया। तो वहाँ पर कुछ लोगों के मैसेज आए, सर हम अपना इन्वेस्टमेंट है बुक कर लें। पहले समझिए, दो चीजें होती है, एक होती है इन्वेस्टमेंट, एक होती है ट्रेडिंग, और दोनों दुनिया अलग है। और यहाँ पर यही फर्क जब आप नहीं समझते हैं तो कल के डेट में लोग फंस जाते हैं और फिर ब्लेम गेम करते हैं। तो पहले खुद में स्पष्ट होइए कि आप इन्वेस्टर हैं या नहीं है, क्योंकि जो इन्वेस्टर होते हैं वो रोज इस तरीके से नहीं देखते हैं, नहीं देखते हैं, नहीं देखते हैं। ये आप जान लीजिए, ये माइंड क्लियर कर लीजिए। तो आज फिर से यही बात कहूँगा, आप इन्वेस्टर हैं तो टाटा पावर की सोच 5 से 10 साल की होनी चाहिए, जहाँ पे न जाने कितनी बार ऊपर जाएगा, न जाने कितनी बार नीचे आएगा, न जाने कितनी बार ऊपर जाएगा। तो ये पिक्चर आपको समझनी जरूरी है, तभी आप एक सही रिजल्ट और सही प्रॉफिट कमा पाएँगे। अब हम बात करते हैं कल के लिए बेहतरीन शेयर कहाँ पे हैं। उससे पहले nifty bank nifty को देख लेते हैं। जी हाँ, nifty bank nifty को। तो निफ्टी हमारे धमाका सुपर सॉलिड लेवल को टच करके वापस चली गई, जो कल आप लोगों को दिया था 17,950 का। अब देखिए दोस्त, ये है लेवल की पावर, 18,355 के लेवल से धूम धड़ाका नीचे गिरते आ गया। क्या बीच में कोई भी सपोर्ट लेवल मैंने आपको दिए थे? नहीं, हर दिन बोला था एक ही सपोर्ट लेवल है, उसका नाम है 17,950 और दूसरा 17,860। आपके सामने मार्केट उसी सपोर्ट को लिया, वहीं से 220 तक गया, 18,220 तक। आप लोग बीच में ट्रेड करके फंसते हो, मैं बार-बार बोलेगा, जब तक सपोर्ट और रेसिस्टेंस पे ना हो ट्रेड ना करे। एक नहीं दूसरा मिलेगा, दूसरा नहीं तीसरा मिलेगा, तीसरा नहीं चौथा मिलेगा, चौथा नहीं पांचवा मिलेगा। पता नहीं आप लोगों को क्या लगता है कि बीवी मारेगी कि कौन मारेगा या खाना खाने को नहीं मिलेगा, जो आप लोग बीच में करते हो, ये बड़ी कंफ्यूजन वाली बात है। तो ये आपका पॉइंट ऑफ व्यू है जहाँ पे करें, मैं क्या बताएगा। एक बड़ी प्यारी सी चीज आई है, मैं डिस्कस करना चाहेगा। एक सचिन सर हैं, कहते हैं आप शॉर्ट वीडियो में सेम कंटेंट डालने की कोशिश करो, सब्सक्राइबर और तेजी से बढ़ेंगे। तो शुक्रिया सचिन सर सलाह देने के लिए। लेकिन सर अब सेम चीजें यहाँ रात में भी बनाएँ और सेम चीजें शॉर्ट में भी बनाएँ, वो पॉसिबल नहीं हो पाता है। बट दिल से शुक्रिया।
प्यार और सजेशन देने के लिए। इससे फील आती है ना, एक फैमिली वाली फील आती है। चलिए, तो अब क्या कहानी है? अभी भी वही कहानी है। nifty का नीचे का सपोर्ट नो चेंज, 17,950, 17,860। ऊपर का रेसिस्टेंस 18,355, 18,486। ये एक चीज को समझिए, जानिए, तभी बनेगा पैसा। Thank you Sanjeet sir, पैसा कमाया आपने, बताया, इससे दिल खुश होता है, जिम्मेदारी लगती है। Thank you. अब दूसरा चलते हैं bank nifty पे, और एक फर्क समझिएगा। bank nifty का ब्रेकआउट हुआ 40,200 के ऊपर से हाथ में था, 41,829 का हाई मारा। जोड़ लीजिए कितना पॉइंट मिला। कहानी यही नहीं रुकती है। मैं ये कहना चाह रहा हूं, एक साइड nifty का बिंदास सेल आपको दिया, दूसरे साइड bank nifty का बिंदास बाय दिया। क्या बिना सीखे एक साइड सेल एक साइड बाय पकड़ पाते? क्योंकि 80% टाइम nifty bank nifty एक साथ चलती है, 20% टाइम ही उल्टा चलती है, तो वहां पे तो डर जाते। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो समझेंगे, जानेंगे, जो कहते हैं ना हम लोग कमा नहीं पाते हैं, हम लोग ज्यादा होल्ड नहीं कर पाते हैं, मैं कैसे करे, ये कई सारी चीजें हैं। वहां पर जब तक ये कंफ्यूजन क्लियर नहीं होगा, ये पॉइंट क्लियर नहीं होगा, तब तक कमाने में दिक्कत आती है। मेरा काम है बताना, बाकी आप सब खुद समझदार हो। तो bank nifty में क्या कहानी है? bank nifty में अभी कोई मैं एक्स्ट्रा न्यू लेवल नहीं देगा, मेरा पुराना भी 40,200 का लेवल ही वैलिड रखता है। और लेट्स सी कैसे आगे मार्केट रिएक्ट करता है। रोज रात में 8:30 बजे आपका भाई आपकी सेवा में हाजिर है, तो मेरे को कुछ लगेगा तो मैं कुछ और बताएगा। अब चलते हैं बेहतरीन स्टॉक पे। उससे पहले आप अगर Twitter और Telegram से नहीं जुड़े हैं, अभी का अभी जुड़ जाइए। कुछ लोग पूछ रहे हैं अकाउंट ओपन कहाँ करें, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में भाई के साथ करें, और कहाँ करेंगे, एक ही कहानी। जब आप ट्रेड करते हैं तो आपका स्टॉप लॉस कभी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसके साथ ओपन होना चाहिए। तो हमें भी लगे कि हमारी फैमिली हमें प्यार दे रही है, सपोर्ट कर रही है, दैट्स इट. बाकी आपकी मर्जी, जहां मर्जी वहां खोल लीजिए। <laughs> चलिए अब चलते हैं स्टॉक्स पे कल के लिए, ठीक है। अब इसमें याद रखिएगा, मैं जो स्टॉक कवर करता हूं ना, आज इसमें कुछ एक एक्स्ट्रा चीज मैंने कवर करने की कोशिश की है। पहला तो चाहे वो कल आए, परसों आए, नेक्स्ट डे आए, कभी भी आए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। दूसरा मैंने कवर करने की कोशिश की है आप लोगों की कुछ क्वेरी वाले स्टॉक, जो मैंने बताया था ना कि आप लोगों की क्वेरी आ रही है, मैं इसमें फंसा हूं, मैं इसमें फंसा हूं, मैं इसमें फंसा हूं, तो कुछ वैसे स्टॉक को भी मैंने लेने की कोशिश की है, ठीक है। तो वो सारे हम कवर करेंगे, आप पेपर में नोट कर लीजिएगा। डन, चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले एक्सिस बैंक से शुरू करते हैं। एक्सिस बैंक आपके सामने है, जिसका ब्रेकआउट हुआ है 830 के ऊपर। तो जस्ट आपको दिमाग में ये रखना है कि एक्सिस बैंक 830 के ऊपर अच्छा है। उससे पहले एक चीज बता दूं कि जो लोग को नहीं पता हो कि मेरे लेवल पे कैसे काम करना है, तो फ्री टेक्निकल एनालिसिस की प्लेलिस्ट बना रखी है, इंट्राडे, स्विंग, पोजिशनल, Entry, stop loss, target, trailing stop loss, profit booking कैसे करते हैं, सब कुछ उसके अंदर है और मैंने उसको बकायदा आप लोगों की डिमांड पर सजा दिया है, 1 2 3 4 सजा दिया है। तो आप उस प्लेलिस्ट को देखेंगे, आप मजा कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थी एक्सिस बैंक की कहानी। दूसरा स्टॉक है सिप्ला। सिप्ला नीचे में अपने सपोर्ट जोन से पलटा है, तो हमें फोकस रखना है जो इसका ट्रिपल एट का लेवल है वो अगर होल्ड करता है तो सिप्ला में आप एक बाउंस देख सकते हो। तो यानी भगवान ने चाहा तो इस लेवल से फंसे लोगों की हेल्प हो सकती है। नेक्स्ट है रैमको सीमेंट्स। रैमको सीमेंट्स में भी बम्पर गिरावट आई है। बम्पर गिरावट के बाद आप चार्ट देख लीजिए, जहां पे ये अपने सपोर्ट पॉइंट 927 और 920 से पलटा है। यानी अगर ये सपोर्ट लेवल होल्ड करता है तो वेरी गुड। यानी देखिए ये इसके मेक और ब्रेक हैं, जितने भी मैं आपको लेवल्स दे रहा हूं वो सारे मेक और ब्रेक हैं, याद रखिएगा तो बहुत सही रहेगा, ठीक है। मेक और ब्रेक है। अब देखिए कुछ लोग कह रहे मेरे को इस स्टॉक में लॉस है, मेरे को यही चीज है। आप देखिए कोई 12% के लॉस के साथ बैठा है, कोई अस्सी हजार रुपए के लॉस के साथ बैठा है, यानी एक एक ट्रेड में इस तरीके से लॉस कब तक झेल पाओगे, यही समझने की चीज है। और ये समझ लिया तो ट्रेडिंग की दुनिया बदल गया। दूसरा क्वेरी था आप लोगों का एसआरएफ का, जहां पे अगेन एसआरएफ में गिरावट हुई है और अपने ये सपोर्ट एरिया 2080 के पास का है। तो I hope 2080 as a make और ब्रेक आपका काम करे। मेक और ब्रेक क्या है? मेक और ब्रेक का मतलब है, मैं एक्सप्लेन करना चाहूंगा सब नए लोगों को, या तो इस सपोर्ट को होल्ड करेगा तो ऊपर, या इस सपोर्ट को ब्रेक करेगा तो नीचे। अब इसमें कैसे, तो कंफर्मेशन अगर उसके नीचे आ रहा है तो जो कंफर्मेशन के लिए वी वेब, ब्रह्मास्त्र, सुपर ट्रेंड, जिससे भी कंफर्मेशन मिले उससे, या फिर ऊपर जाना है तो जिससे भी कंफर्मेशन मिले उससे। तो ये है मेक और ब्रेक। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। उसके बाद नेक्स्ट आप लोगों का था Apollo hospital. Apollo hospital again गिरावट हुई है, जो इसका सपोर्ट एरिया होल्ड किया है 3920 का, और यहां पर जो इसका 4250 का हाई है अगर वो निकलता है तो फिर इसमें आप अगेन देख सकते हो ऊपर के साइड। उसके बाद नेक्स्ट है आप लोगों का आरती इंडस्ट्री। आरती इंडस्ट्री अच्छी खासी गिरावट हुई है, बट इसका जो लो लगा है 963 और 975 का सपोर्ट, तो आई होप ये होल्ड करे तो फंसे लोगों की अगेन हेल्प हो जाएगी। उसके बाद है कैडिला। कैडिला में जो इसका सपोर्ट लेवल था 489, 488 का, वो होल्ड किया है। तो अगर ये सपोर्ट होल्ड करता है तो वेरी गुड, नहीं तो मेक और ब्रेक के तौर पे मैंने एक्सप्लेन कर दिया। ये सारे मेजर लेवल पे आके ही बाउंस हुआ है, तो ये एक तारीफ वाली बात है।
इंडियन बैंक, कल भी इंडियन बैंक का लेवल दिया था 178 का, परसों भी दिया था, और आपके सामने है किस तरीके से 178 से 194 एक दिन में मेगा प्रॉफिट। ध्यान से समझिए, आप लोग 10 ट्रेड करते हो, पैसे नहीं बन पाते, यहाँ एक ट्रेड और पैसा बूम। सबसे प्यारी चीज है पैसा तो बूम, बट होल्ड कैसे करोगे, इतना मोटा टारगेट कैसे होल्ड करोगे? क्या बिने, बिना सीखे ले पाओगे? क्या बिना सीखे इतना मोटा प्रॉफिट ले पाओगे? ये आपको सोचना है, और जिस दिन इसका जवाब मिल गया उसी दिन से प्रॉफिट शुरू। उसके बाद है टाटा पावर, ऑलरेडी मैंने आपके साथ डिस्कस कर दिया है। अब एक और मजा दिखाता हूं आपको, आई ओपनर मजा। फेडरल बैंक ऑलरेडी हम लोग कवर कर रहे हैं, 98 99 के ऊपर आप लोगों को बाइंग दी थी। उसके बाद मैंने क्या बोला था, अब तेजी होने के लिए 108 और इसको ट्रिपल वन क्रॉस करना जरूरी है, और देखिए 107.65 का हाई मार के गिर गया। आप लोग क्या करते हो, आप लोग, आप लोग क्या करते हो, एक ग्रीन बिग कैंडल देखी और उसके पीछे एक्साइटमेंट में सिर्फ बाइंग करने लगते हो, राइट? ये चीज समझिए, सिर्फ ग्रीन कैंडल या रेड कैंडल कभी भी बाइंग सेलिंग की निशानी नहीं है, नहीं है, नहीं है और नहीं। अब आप खुद देख रहे हैं ना, मैसेज बॉक्स की राजधानी स्पीड से भाग रहे हैं और हर आदमी एक स्टॉक की क्वेरी कर रहा है, हर आदमी, जबकि मैंने आपकी इतनी हेल्प के लिए इतने सारे स्टॉक ऑलरेडी कवर कर लिए, अभी और भी स्टॉक बचे हैं, लेकिन उसके बाद भी लोगों के स्टॉक की क्वेरी खत्म नहीं हो पा रही है। क्यों? ये शब्द और ये सवाल जिस दिन आपको मिल गए और इस जवाब, इस सवाल का सही जवाब आपको समझ में आ गया, उसी दिन से प्रॉफिट शुरू, और प्रॉफिट ना भी शुरू ना तो नुकसान नहीं होगा। इस तरीके से फंसोगे नहीं और इस तरीके से परेशान नहीं। ये चीज बस समझने की जरूरत है। चलिए चलते हैं वापस से चार्ट पे, और चार्ट पे टाटा पावर ऑलरेडी दिखा दिया तो उसके में नहीं आएंगे। और एक था डॉक्टर पाथ लैब, आप लोगों की क्वेरी। ये फायदा है सोशल मीडिया पे फॉलो करने का। कुछ लोग सोचते हैं ना क्या फायदा है, ये है फायदा। तो कोई Twitter पे है, कोई Instagram पे है, कोई Telegram पे है, तो जो फायदा करते हैं। अब उसमें क्या हुआ, अब हम मैक्सिमम क्वेरी देखते हैं, जैसे डॉक्टर पाथ लैब कितने लोगों ने पूछा, 25 लोगों ने पूछा, इस तरीके से, राइट। तो हेल्प भी हो गई, मैक्सिमम लोगों की हेल्प हो गई, राइट है ना। चलिए डॉक्टर पाथ लैब अगेन अपने सपोर्ट लेवल को होल्ड किया है 3285, और double three three zero. तो ये लेवल अगर होल्ड करता है तो टाटा, ये सॉरी डॉक्टर पार्थ लैब में आपको अगेन जंप दिख सकता है। तो अगर गौर करो, एक प्यारी सी चीज, I don't know आपने ऑब्जर्व किया नहीं, बट मैं आपको फोकस दिखाना चाहूंगा, ये मोस्टली सपोर्ट जोन के थे, राइट है, मोस्टली सपोर्ट जोन पे आए और वहीं से जंप किए, राइट है ना। तो ये कई सारी चीजें हैं, आखिर वहीं पे क्यों आए, वहीं से क्यों जंप हुए? क्या सिर्फ सपोर्ट पे आंख बंद करके हमें ट्रेड करना चाहिए? आंसर है बिग नो। वहां पर चीजों को समझना जरूरी है, ऑब्जर्व करना जरूरी है। और एक बड़ी प्यारी सी चीज है कि कोई भी इंसान जो फंसे हुए हैं स्टॉक में, तभी एवरेज कीजिएगा जब आप रियल इन्वेस्टर हो। और एवरेज भी एक सही क्राइटेरिया पे होता है कि आखिर कितना गिरने के बाद लें, कहां पे लें, ये कई सारी चीजें हैं। बायोकॉन को ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया गया था, लेवल भी दे दिए गए थे। अगेन है, आईएक्स को ऑलरेडी कवर किया हुआ है, इंडस बैंक के ऑलरेडी लेवल दिए हुए हैं। तो ये चीज होती है कि आप लोगों ने लेवल लिखे नहीं, किए नहीं, ये आपका प्रोस्पेक्ट है। तो ये कई सारी चीजें हैं दोस्त, जब तक आप प्रॉपर फॉलो नहीं करोगे तब तक नहीं हो पाएगा। और नायका आईपीओ मैं कहूंगा एक बिग आई ओपनर वीडियो बनने वाला है आप लोगों के लिए, तो नायका आईपीओ जरूर देख लीजिएगा, आपका बहुत विजन क्लियर हो जाएगा। और बस एक ही चीज सीखेंगे तो कभी इस तरह की परेशानी में नहीं पड़ेंगे। यस, खुद से डिसीजन ले पाएंगे, कब लेना है, कितना लेना है, कब भाग जाना है, कब पोजीशन से एग्जिट करना है, ये सब कुछ के बॉस बनेंगे। चाहे कोई लक्ष्मी ऑर्गेनिक में परेशान हो, चाहे कोई गुजरात गैस में परेशान हो, कोई टीवीएस मोटर में परेशान हो, मेरा दावा है लोग परेशान नहीं होंगे, क्योंकि उनके पास खुद जवाब रहेगा, मैं कब ले रहा हूं, क्या ले रहा हूं और क्यों ले रहा हूं। बाकी बस, तो जिन्हें भी ज्वाइन करना हो nine seven zero eight zero nine four three two one number है, आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, बिंदास कॉल करें, टीम से बात करें, पूछें कि हमारी ये समस्या है, हम ऐसे फंस जाते हैं, मैं ऐसे लक्ष्मी ऑर्गेनिक लेके फंस गया, मैं चाहता हूं आगे ऐसा ना फंसूं, मैं चाहता हूं कि मेरे पास इतनी समझ रहे कि ट्रेड कब लेना है, ट्रेड कब छोड़ना है, कब प्रॉफिट बुक करना है। ये सारे सवालों के जवाब मिलेंगे। कमाते रहें, दुआ में याद रखें, लोगों के साथ शेयर करें और प्यार देते रहें। Thank you so much, bye bye everyone.